हेलो दोस्तों, दिन भर की बड़ी खबर बिना देरी के बताएंगे, जहां सबसे पहले बताएंगे Jammu kashmir के बडगाम में बहुत बड़ा हादसा, बीएसएफ जवानों से भरी बस खाई में जा गिरी, जिसमें सैनिकों की मौत और घायल होने की खबर आ रही है। तो वहीं बताएंगे आतंकी पन्नू के खिलाफ एनआईए ने कसा शिकंजा, पंजाब में चार ठिकानों पर बड़ी छापेमारी। जी हाँ, तो वहीं भारत ने यूक्रेन को हथियार भेजने वाली रिपोर्ट पर पहला बयान दिया है। दोस्तों बताएंगे क्या कहा भारत का, क्या रहा रिएक्शन। तो वहीं कांग्रेस ने पुलवामा हमले पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री amit shah से मांगा है जवाब, जिसके बाद क्या मिला आंसर तो वही बताएंगे। करोड़ों सैलरीड क्लास को मोदी सरकार देगी बहुत बड़ा गिफ्ट, क्या है वो मोदी सरकार का तोहफा। दोस्तों एक से एक बड़ी खबर आपको बताएंगे, बस आप वीडियो के अंत तक बने रहेगा। और खबरों में आगे बढ़ने से पहले देश भारत का पुरजोर समर्थन करते हैं तो वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन दबा के comment में जय हिंद अवश्य कहिएगा। तो बात करें पहली बड़ी खबर की, जहां Jammu kashmir के बडगाम में बहुत बड़ा हादसा, बीएसएफ जवानों से भरी बस खाई में जा गिरी, तीन सैनिकों की मौत, बत्तीस घायल की खबर। बता दें Jammu kashmir के बडगाम जिले के ब्रेल वाटर हेल इलाके में चुनाव ड्यूटी में लगी एक बस पहाड़ी से फिसलकर खाई में गिर गई। हादसे में सीमा सुरक्षा बल के कुल तीन जवानों की जान चली गई, जबकि जवान बत्तीस की संख्या में घायल हो गए, जिनमें से छह को गंभीर चोटें आई हैं। हादसा मध्य कश्मीर के बडगाम जिले के ब्रेल वाटर हेल इलाके में हुआ है। पहाड़ी क्षेत्र में चुनाव ड्यूटी में लगाई एक बस अनियंत्रित होकर यानी आउट ऑफ कंट्रोल होकर गहरी खाई में जा गिरी। रिपोर्ट्स के मुताबिक बीएसएफ के बत्तीस जवान घायल हुए हैं, जिन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है। घायलों में बस का ड्राइवर भी शामिल है। इस बड़े हादसे में तीन जवानों की जानें चली गई हैं। दोस्तों जानकारी के मुताबिक पांच बसों का काफिला सड़क से जा रही थी, आखिरी बस अनियंत्रित हो गई और करीब चालीस फीट गहरे इस गड्ढे में जा गिरी। जी हां दोस्तों, वाकई में ये बहुत ही बुरी और दिल दहला देने वाली खबर थी अपने जवानों को लेकर। जो घायल हैं दोस्तों उनको जल्द से जल्द ठीक होने की कामना करते हुए गेट वेल सून कहना मत भूलिएगा। तो वहीं बता दें आतंकी पन्नू के खिलाफ एनआईए ने कसा शिकंजा, पंजाब में चार ठिकानों पर बड़ी छापेमारी। जी हां, राष्ट्रीय अन्वेषण अभिकरण ने आतंकवादी गुरपतवंत सिंह पन्नू और उससे संबंध प्रतिबंधित संगठन सिख फॉर जस्टिस यानी एसएफजे से जुड़े आतंकी षड्यंत्र मामले की जांच के तहत शुक्रवार को पंजाब में चार स्थानों पर तलाशी ली। एक आधिकारिक बयान में कहा गया है कि एनआईए के दलों ने मोगा में एक स्थान पर, भटिंडा में दो स्थानों और मोहाली में एक स्थान पर मामले के संदिग्धों से जुड़े परिसरों पर छापेमारी की। बयान में कहा गया है कि छापेमारी के दौरान डिजिटल उपकरणों समेत विभिन्न सामग्री जब्त की गई, जिनकी जांच की जा रही है। एनआईए के बयान में कहा गया है कि मामला पन्नू द्वारा एसएफजे के अन्य सदस्यों के साथ मिलकर कथित तौर पर रची गई साजिश से संबंधित है। एनआईए ने शुक्रवार को एसएफजे के नेता गुरपतवंत सिंह पन्नू द्वारा आतंकवाद से संबंधित गतिविधियां और हिंसा को बढ़ावा देने से संबंधित एक मामले में पंजाब में चार स्थानों पर छापे मारे गए। तो वहीं आपको बता दें, भारत ने कहा यूक्रेन को हथियार भेजने की रिपोर्ट पूरे तरीके से गलत है। विदेश मंत्रालय ने कहा कि भारत का रिकॉर्ड बेदाग नहीं हुआ नियमों का उल्लंघन। बता दें, भारत से गोला बारूद यूक्रेन भेजे जाने से जुड़ी राइटर्स की एक रिपोर्ट पर भारत सरकार ने कड़ी आपत्ति जाहिर की है। भारतीय विदेश मंत्रालय ने इसे गलत और शरारतपूर्ण बताया है। रिपोर्ट पर सवालों का जवाब देते हुए गुरुवार को विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने कहा कि हमने राइटर्स की रिपोर्ट देखी है, ये अटकलें लगाने वाली और भ्रामक है। इसमें नियमों के उल्लंघन की बात कही गई है, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। विदेश मंत्रालय ने कहा कि मिलिट्री सामानों के निर्यात को लेकर भारत अंतर्राष्ट्रीय कानून का पालन करता है और इसमें भारत का ट्रैक रिकॉर्ड बेदाग है। दोस्तों, आपको बता दें, रिपोर्ट में दावा किया गया है कि रशिया के खिलाफ भारतीय गोला बारूद इस्तेमाल कर रहा है यूक्रेन। इससे पहले राइटर्स की रिपोर्ट में दावा किया गया था कि रूस के खिलाफ जंग में यूक्रेन भारत का गोला बारूद इस्तेमाल कर रहा है। इसमें कहा गया था कि भारत ने ये हथियार यूरोपीय देशों को बेचे थे, लेकिन अब यूक्रेन इनका इस्तेमाल कर रहा है। रिपोर्ट में यह भी दावा किया गया था कि रशिया के विरोध के बाद भी भारत ने इसे रोकने की कोशिश नहीं की। इसमें तीन भारतीय अधिकारियों का हवाला देते हुए कहा गया था कि रूस ने दो मौकों पर भारत से इसकी शिकायत की। अब ऐसे में दोस्तों भारत ने क्लियर कर दिया है कि यूक्रेन को हथियार बेचना पूरे तरीके से गलत रिपोर्टिंग है, भारत के खिलाफ ये भ्रामक है, क्योंकि भारत का हमेशा से रिकॉर्ड बेदाग रहा है। जी हाँ दोस्तों, तो वही आपको बता दें, कांग्रेस ने पुलवामा हमले पर प्रधानमंत्री मोदी और गृह मंत्री amit shah से मांगा जवाब। दोस्तों, राज्यसभा में विपक्ष के उपनेता प्रमोद तिवारी ने पुलवामा आतंकी हमले पर jammu kashmir के पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक द्वारा किए गए खुलासे और भ्रष्टाचार के आरोपों पर शुक्रवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय गृह मंत्री amit shah से जवाब मांगा। भाजपा के शीर्ष नेतृत्व द्वारा अब तक चुप्पी साधे रखने पर चिंता व्यक्त करते हुए तिवारी ने कहा कि यह स्पष्ट संकेत है कि कुछ गड़बड़ है। उन्होंने यहाँ संवाददाताओं से कहा कि सत्यपाल मलिक को भाजपा सरकार द्वारा jammu kashmir का राज्यपाल नियुक्त किया गया था। उन्होंने कहा था कि खुफिया नाकामी थी और केंद्र सरकार ने सुरक्षा कर्मियों को ले जाने के लिए विमान देने से इनकार कर दिया था, जिसके कारण 2019 में विनाशकारी पुलवामा आतंकवादी हमला हुआ। तिवारी ने प्रधानमंत्री मोदी जी और गृह मंत्री amit shah से मलिक के आरोपों पर स्पष्टता की मांग की, जिनमें jammu kashmir में बिजली परियोजनाओं और बीमा योजनाओं से संबंधित भ्रष्टाचार के आरोप भी शामिल है। जी हाँ, ऐसे में कांग्रेस का पुलवामा हमले पर प्रधानमंत्री मोदी और गृह मंत्री amit shah से जवाब मांगना वाकई में शर्मनाक हरकत से कम भी नहीं है दोस्तों, क्योंकि जब अगर भारत के लोग कांग्रेस से जवाब मांगने लगे जो जो कृत्य उन्होंने किए हैं, तो शायद जवाब देना कांग्रेस का भी भारी पड़ सकता है। लेकिन विपक्षियों को भी ये सोचना चाहिए कि वो जवाब भी मांग रहे हैं तो किसी ऐसे मुद्दे पर मांगे जो वाकई में सरकार को जवाब देना चाहिए। लेकिन अगर आप भी समझते हैं कि पुलवामा हमले पर एकजुट होने के बजाय दो फाड़ होना कतई भी बहादुरी का काम नहीं है, तो अपनी राय अवश्य दीजिएगा दोस्तों। और इस जवाब मांगने पर आपकी क्या राय होने वाली है बताइएगा जरूर। तो वहीं आपको बता दें, भारत के पड़ोस में चीन को बहुत बड़ा झटका, लाखों डॉलर डूबे, जिनपिंग की तीन साल की मेहनत हुई बेकार। दरअसल चीन किसी भी देश से दोस्ती करता है तो उसे बर्बाद किए बिना नहीं छोड़ता। इसके दर्जनों उदाहरण है जिनमें pakistan, श्रीलंका से लेकर लाओस और म्यांमार तक शामिल है। म्यांमार में तो चीन ने गजब ही कर दिया। भारत के खिलाफ रणनीति में म्यांमार का ऐसा इस्तेमाल किया कि यह देश बर्बादी की कगार पर पहुंच गया। चीन ने पहले नागरिक सरकार को अस्थिर करने के लिए म्यांमार की सेना की मदद की। जब म्यांमार की सेना ने तख्ता पलट कर दिया तो वो अब वहां की दस्त नागरिक सरकार के पीछे पड़ गया। हालांकि इस चक्कर में म्यांमार में चीन का लाखों डॉलर फंस गया है। ऐसी खबरें भी हैं कि चीन ने म्यांमार की सेना को हालात जल्द से जल्द सामान्य करने के लिए धमकी भी दे दी। जी हाँ, चीन चाहता था कि म्यांमार का इस्तेमाल भारत को घेरने के अलावा व्यापार के लिए भी किया जाए। इसके लिए चीन ने यूनान प्रांत के रुइली काउंटी से म्यांमार के शान राज्य की सीमा तक ऐश शानदार सड़क भी बनवाई, लेकिन जब ये सड़क इस्तेमाल के लायक हुई तब कोविड महामारी आ गई। चीन ने अपनी सीमा पर सख्त लॉकडाउन लगा दिया जो पूरी दुनिया में सबसे अधिक दिनों तक चला। इसके बाद जब हालात सुधरे तो म्यांमार में गृह युद्ध शुरू हो गया। चीन समर्थक म्यांमार की सेना को विद्रोहियों ने कई गहरे जख्म दिए। यहाँ तक कि चीन से लगी 2000 किलोमीटर लंबी सीमा पर विद्रोहियों ने कब्जा कर लिया और सभी सीमा चौकियों से म्यांमार की सरकारी सेना को खदेड़ दिया। जी हाँ, चीन ने म्यांमार में एक महत्वपूर्ण व्यापार गलियारे के लिए लाखों डॉलर का निवेश किया है। इस महत्वाकांक्षी योजना का उद्देश्य म्यांमार के माध्यम से चीन के दक्षिण पश्चिम को हिंद महासागर से जोड़ना है, लेकिन ये गलियारा म्यांमार के विद्रोही और देश की सेना के बीच युद्ध का मैदान बन गया है। चीन का म्यांमार में दोनों पक्षों पर प्रभाव है, लेकिन जनवरी में उसने जो संघर्ष विराम करवाया था वो फेल हो गया। ऐसे में चीन ने दोनों पक्षों को धमकाने के लिए सीमा पर सैनिकों को बटोर कर बड़ा सेना अभ्यास शुरू किया है। यानी कि दोस्तों चीन ने म्यांमार में जो लाखों डॉलर का निवेश किया वो डूबता नजर आ रहा है। पहली बार ऐसा है जब चाइना अपने ही जाल में फंस गया। तो वहीं आपको बता दें, Jammu kashmir के रियासी में सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच बड़ी मुठभेड़, कई दहशतगर्द घिरे। दरअसल Jammu kashmir में एक बार फिर शुक्रवार को दहशतगर्दों ने अपने नापाक मंसूबों को अंजाम देने की हिमाकत की। शुरुआती जानकारी के मुताबिक रियासी के शिकारी इलाके में सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच मुठभेड़ शुरू हो गई है। फिलहाल दोनों ओर से फायरिंग की जा रही है। सुरक्षा बलों ने इलाके की घेराबंदी कर दी और सर्च ऑपरेशन चलाया हुआ है। बताया जा रहा है कि इलाके में कई आतंकी फंसे गए हैं। इससे पहले दो दिन चले मुठभेड़ में तेरह सितंबर को राइजिंग स्टार कोर के जवानों ने खंडारा कठुआ में चल रहे ऑपरेशन में दो आतंकवादियों को मार गिराया था। जवानों ने भारी मात्रा में हथियार बरामद किए थे। वहीं बता दें, जयशंकर से बहस कर कश्मीर लेने का ख्वाजा आसिफ का ख्वाब, पाकिस्तानी कह रहे हैं कि तुमसे ना हो पाएगा ख्वाजा आसिफ। बता दें, विदेश मंत्री डॉक्टर जयशंकर को लेकर pakistan में एक दावा किया जा रहा है। दावा दोस्तों ये है कि pakistan के डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ और डॉक्टर जयशंकर दोनों के बीच कश्मीर मुद्दे पर एक बहस होने वाली है। कहा यह भी गया है कि यह बहस ना तो भारत में होगी और ना ही pakistan में, बल्कि दोनों देशों से दूर इंग्लैंड में आयोजित की जाएगी। pakistan के डिफेंस मिनिस्टर डॉक्टर जयशंकर से बहस के सपने क्यों देख रहे हैं? इस्लामाबाद से आई इस रिपोर्ट में ऐसा है दोस्तों, आपको बताते हैं, pakistan के डिफेंस मिनिस्टर ने जयशंकर जी के साथ बहस का टीवी पर ऐलान कर दिया। दावा यह है कि पाकिस्तानी रक्षा मंत्री और भारत के विदेश मंत्री के बीच कश्मीर के मुद्दे पर सार्वजनिक डिबेट होगी। सबसे पहले खबर की सच्चाई समझिए। ख्वाजा आसिफ का दावा है कि ऑक्सफोर्ड यूनियन में डिबेट के लिए उन्होंने हामी भर दी है और वो बहस के लिए रेडी हैं। अब pakistan में दो बातें हो रही हैं। पहला दावा ये है कि जयशंकर किसी पाकिस्तानी मिनिस्टर के साथ ऐसी बहस के लिए तैयार नहीं होंगे। इस्लामाबाद में पत्रकार और एक्सपर्ट इस बहस के होने पर ही सवाल उठा रहे हैं। ख्वाजा आसिफ पिछले तैंतीस सालों से pakistan में सांसद और मिनिस्टर रहे हैं। विदेश मंत्री से लेकर पावर मिनिस्टर का पोर्टफोलियो संभाल चुके हैं। इतने सालों से ख्वाजा आसिफ को देख रहे पाकिस्तानियों को उनकी समझ और काबिलियत पर बिल्कुल भरोसा नहीं है। इसकी एक वजह यह भी है कि ऑक्सफोर्ड यूनियन में दुनिया के बड़े बड़े लीडर पहुंचते हैं और घंटों लंबे वाद विवाद अंग्रेजी में होते हैं। वहीं पाकिस्तानी क्रिकेट खिलाड़ियों की तरह pakistan के डिफेंस मिनिस्टर की इंग्लिश भी कमजोर बताई जा रही है। तो वहीं पाकिस्तानियों को जयशंकर जी से डर भी लगता है, उनके बेबाक बयानों से पाकिस्तानी आज भी डरते हैं। तो वहीं आपको बता दें, श्रीलंका में राष्ट्रपति चुनाव है आज। सर्वे में चीन समर्थक अनुरा दिसानायके सबसे आगे। सरकार बनने पर अडानी प्रोजेक्ट रद्द करने का कर दिया इसने वादा। बता दें, श्रीलंका में शनिवार को राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव होने वाले हैं। हालिया सर्वे के मुताबिक नेशनल पीपुल्स पावर के राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार अनुरा कुमार दिसानायके रेस में सबसे आगे हैं। वे चीन समर्थक माने जाते हैं। अनुरा ने वादा किया है कि जीतने के बाद वे अडानी के प्रोजेक्ट को रद्द कर देंगे। अनुरा के अलावा रेस में तीन और बड़े उम्मीदवार हैं। सर्वे में विपक्षी नेता सजीत प्रेमदासा दूसरे नंबर पर हैं। मौजूदा राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे उनसे भी पीछे तीसरे नंबर पर चल रहे हैं। इस रेस में पूर्व राष्ट्रपति महिंदा राजपक्षे के बेटे नमल राजपक्षे भी हैं। सर्वे में उनके जीतने की संभावना भी कम बताई जा रही है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक श्रीलंका में दो साल पहले का आर्थिक संकट लोगों के जहन में अभी भी है। यही वजह है कि पिछले दो दशक से देश का सबसे बड़ा परिवार राजपक्षे परिवार रेस से बाहर होता दिखाई दे रहा है। दोस्तों, आपको क्या लगता है, अपनी राय देना मत भूलिएगा। तो वहीं बता दें, पाकिस्तानी सेना के लिए कब्रिस्तान बना वजीरिस्तान, चरमपंथियों से मुठभेड़ में छह सैनिकों की मौत की बड़ी खबर। दोस्तों, pakistan का वजीरिस्तान सूबा पाकिस्तानी सेना के लिए सिरदर्द बना हुआ है। पाकिस्तानी सेना ने उत्तरी और दक्षिणी वजीरिस्तान में अफगान तालिबान और pakistan तालिबान को खदेड़ने के लिए एक बड़ा सैन्य अभियान चलाया हुआ है। हालांकि पाकिस्तानी सेना को इस सैन्य अभियान की भारी कीमत चुकानी पड़ रही है। पाकिस्तानी सेना का propaganda wing inter services public relations यानी आईएसपीआर ने शुक्रवार को बताया कि उत्तर और दक्षिणी वजीरिस्तान में दो अलग अलग ऑपरेशनों में छह पाकिस्तानी सैनिक मारे गए, जबकि बारह चरमपंथियों की भी मौत हुई है। वजीरिस्तान अफगानिस्तान से सटा हुआ है। ऐसे में इन इलाकों में अफगान तालिबान का काफी ज्यादा प्रभाव रहता है। वहीं बता दें, कुर्स्क में जंग जारी, रशिया का बड़ा दावा, अब तक मारे गए पंद्रह हजार तीन सौ यूक्रेनी सैनिक। जी हां, रशिया और यूक्रेन के बीच जारी जंग को ढाई साल से अधिक हो गए हैं। यूक्रेन की सेना ने रूस की पश्चिमी सीमा में घुसपैठ करके कुर्स्क प्रांत के करीब एक हजार किलोमीटर क्षेत्र को अपने कब्जे में ले लिया है। खबरों के मुताबिक यूक्रेन के सैनिकों को खदेड़ने के लिए रूसी सेना ने अपनी कार्रवाई तेज कर दी है। रूस के रक्षा मंत्री का दावा है कि पिछले 24 घंटे में 370 यूक्रेनी सैनिक मारे गए हैं। इस प्रकार कुर्स्क में अब तक पंद्रह हजार 300 यूक्रेनी सैनिक मारे गए हैं। जी हाँ दोस्तों, वहीं बता दें, हिजबुल्लाह ने दागे 140 रॉकेट तो इजराइल ने किया करारा पलटवार, टॉप कमांडर को चंद पलों में मार गिराया। जी हाँ, ऐसा लग रहा है कि मिडल ईस्ट का तनाव अब युद्ध तक पहुंचकर ही मानेगा। तीन दिन तक लेबनान में हिजबुल्लाह पर इजराइल ने हमले किए। अब हिजबुल्लाह ने भी ऐलान जंग करते हुए उत्तरी इजराइल पर ताबड़तोड़ 140 रॉकेट दाग दिए हैं। हिजबुल्लाह ने शुक्रवार को उत्तरी इजराइल पर रॉकेट बरसाए हैं। ये हमला हिजबुल्लाह के नेता हसन नसरुल्लाह द्वारा इजराइल पर बड़े पैमाने पर बमबारी का बदला लेने की कसम खाने के एक दिन बाद हुआ। हालांकि इसके बाद इजराइल ने भी पलटवार करते हुए बेरूत में बम गिराए। इसमें हिजबुल्लाह कमांडर इब्राहिम अकील समेत कुल तीन मारे गए हैं। बताया गया है कि अकील हिजबुल्लाह की राडवान फोर्स का कमांडर था। जी हां, वही बता दें, इतना ही नहीं, लेबनान को लेकर ब्रिटेन के विदेश मंत्री ने की आपातकालीन बैठक, हालिया हालात पर हुई चर्चा। दोस्तों, ब्रिटेन के विदेश मंत्री डेविड लेमी ने शुक्रवार को सरकार की आपातकालीन समिति की बैठक की अध्यक्षता की। सीओबीआर समिति नामक इस बैठक में लेबनान के हालिया हालात पर चर्चा की गई। लेबनान पिछले चार दिनों से लगातार इजरायली बमबारी की चपेट में है। पिछले कुछ दिनों में पेजर और रेडियो विस्फोटों से दहल चुका लेबनान इजराइल के हवाई हमलों से भी जूझ रहा है। तो वहीं ब्रिटेन ने लेबनान के मौजूदा हालात को लेकर सीओबीआर समिति की बैठक बुलाई है। वहीं बता दें, भारत ने बदलाव का भेज दिया Pakistan को नोटिस, लेकिन Pakistan के साथ सिंधु जल समझौता भारत ने किया ही क्यों था, जो आज नोटिस भेजने की नौबत आई है। बता दें, भारत ने एक महत्वपूर्ण कदम उठाते हुए चौसठ साल पुरानी सिंधु जल संधि की समीक्षा के लिए Pakistan को एक औपचारिक नोटिस भेजा है। भारत की तरफ से इस नोटिस में परिस्थितियों में आए मौलिक और अप्रत्याशित बदलावों और सीमा पार से लगातार जारी आतंकवाद के प्रभाव का हवाला दिया है। पड़ोसी मुल्क को सिंधु जल संधि के अनुच्छेद बारह के सब सेक्शन तीन के तहत तीस अगस्त को नोटिस जारी किया। भारत की अधिसूचना में परिस्थितियों में आए मौलिक और अप्रत्याशित बदलावों पर प्रकाश डाला गया है, जिसके लिए संधि के विभिन्न अनुच्छेदों के तहत दायित्वों का पुनः मूल्यांकन आवश्यक है। बता दें, क्या डोनाल्ड ट्रंप पर भारी पड़ेंगी कमला हैरिस? बहस के बाद अधिकतर सर्वे में पूर्व राष्ट्रपति से आगे निकली। जी हां, कुछ समय पहले तक डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के राष्ट्रपति पद की रेस में आगे चल रहे थे, लेकिन कमला हैरिस के रेस में शामिल होने के बाद हालात एकदम उलट गए, पलट गए हैं। अब ताजा सर्वे में पता चला है कि कमला हैरिस डोनाल्ड ट्रंप पर भारी पड़ रही हैं। हाल ही में कमला हैरिस और डोनाल्ड ट्रंप के बीच राष्ट्रपति पद की बहस हुई थी, जिसमें भी कमला हैरिस का प्रदर्शन बेहतर था। अब बहस के बाद हुए विभिन्न सर्वे में कमला हैरिस को डोनाल्ड ट्रंप से आगे बताया गया है। दस सितंबर को दोनों उम्मीदवारों के बीच राष्ट्रपति पद की बहस हुई थी। विभिन्न सर्वेक्षणों में बताया गया है कि इस बहस में कमला हैरिस डोनाल्ड ट्रंप पर भारी पड़ी थी। अब उनके बेहतर प्रदर्शन का असर ये हुआ है कि उनकी लोकप्रियता में भी उछाल आया है। राइटर्स या इप्सोस के पोल के अनुसार ग्यारह से उन्नीस सितंबर के बीच हुए पोल में कमला हैरिस को सैंतालीस प्रतिशत लोगों ने समर्थन दिया है, वहीं डोनाल्ड ट्रंप को बयालीस प्रतिशत लोगों का समर्थन मिला है। इकोनॉमिस्ट या यूगोव पोल के अनुसार भी कमला हैरिस ट्रंप से चार प्रतिशत पॉइंट से आगे है। जी हाँ दोस्तों, ऐसे में आपकी राय तो बनती है, लेकिन दोस्तों हमारा सवाल हमेशा की तरह आपसे यही है कि कौन होगा अमेरिका का अगला राष्ट्रपति, नया राष्ट्रपति कमला हैरिस या फिर डोनाल्ड ट्रंप? देखते हैं हमारी भारत की जनता क्या जवाब देती है। तो वहीं आपको बता दें कि अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव के लिए मतदान शुरू हो चुके हैं। पोलिंग बूथ पर वोटर्स की लंबी लंबी लाइनें देखने को मिली हैं। दोस्तों, अमेरिका में इस वर्ष होने वाले राष्ट्रपति चुनाव के लिए व्यक्तिगत रूप से मतदान शुक्रवार को ही शुरू हो गया। इसी के साथ राजनीतिक उथल पुथल के दौरे के बाद चुनाव दिवस तक छह सप्ताह की दौड़ की शुरुआत हो गई है। तो वहीं आपको बता दें, ऑस्ट्रेलियाई प्रधानमंत्री ने प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात से पहले क्या कहा भारतीय जासूसों को लेकर। दरअसल ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथनी अल्बनीज ने कहा है कि जासूसों को निकाले जाने जैसे मुद्दे निजी तौर पर उठाए जाते हैं। उन्होंने ये टिप्पणी इस सवाल पर है कि क्या क्वाड शिखर बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ मुलाकात के दौरान भारतीय नागरिकों से जुड़ी एक घटना पर चर्चा होगी। अल्बनीज डेलवेयर ने शनिवार को भारत, अमेरिका और जापान के नेताओं के साथ होने वाली अपनी बैठक से पहले मीडिया के एक सवाल के जवाब दे रहे थे। कथित जासूसी की घटना 2020 में हुई थी और इस साल अप्रैल में ये सामने आई है। तो आपको बता दें, ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री ने जवाब देते हुए कहा, मैं कूटनीतिक तरीके से काम करता हूं और इस तरह की चर्चा करता हूं और इसमें कोई संदेह नहीं है कि इसी तरह का मुद्दा उठाया जाएगा। अल्बनीज ने गुरुवार को फिलाडेल्फिया में कहा कि लेकिन ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच संबंध बहुत मजबूत है। मैं प्रधानमंत्री मोदी से हमारी व्यापक आर्थिक साझेदारी के बारे में बात करूंगा जिसे हम पूरा होते हुए देखना चाहते हैं। हमारे दो महान देशों के बीच आर्थिक संबंध बढ़े हैं। तो वही बता दें, बांग्लादेश की तिजोरी खाली, भारतीय कंपनियों का कर्ज चुकाने में फेल बांग्लादेश की यूनुस सरकार, मंडरा रहा आर्थिक संकट। दोस्तों, Pakistan की ही तरह अब पड़ोसी मुल्क बांग्लादेश का भी खजाना खाली हो रहा है। ऐसा बताया जा रहा है कि बांग्लादेश के ऊपर इस वक्त भारतीय बिजली कंपनियों का एक बिलियन डॉलर से ज्यादा का कर्ज है। इन कर्ज को चुकाने में अब बांग्लादेश को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। इसकी वजह है बांग्लादेश में विदेशी मुद्रा भंडार की कमी। इस मुद्दे से जुड़े दस्तावेजों और मामले की जानकारी रखने वाले सूत्रों ने इस बात की पुष्टि की है। दोस्तों, तो वहीं कब तक भारत में रहेंगी शेख हसीना, बेचैन हो गई बांग्लादेश सरकार, अब क्या कहने लगी है। दरअसल बांग्लादेश में मचे बवाल के बीच भारत में शरण लेने के बाद पूर्व प्रधानमंत्री शेख हसीना की वापसी को लेकर लोगों में कौतूहल बना हुआ है। तख्ता पलट के बाद से शेख हसीना दिल्ली आ गई, तब से वो दिल्ली में ही रह रही हैं। पहले कहा जा रहा था कि वो किसी और मुल्क में शरण लेंगे, लेकिन अब ऐसा नहीं लग रहा है कि वो कहीं और जाने की तैयारी कर रही होंगी। इस बीच अंतरिम सरकार के विदेश मंत्री मोहम्मद तौहीद हुसैन ने अपनी प्रतिक्रिया दी। दरअसल उनसे जब इस पर पूछा गया कि पड़ोसी देश ने उन्हें शरण दी है, तो उनका जवाब आया कि हमें इस मामले को इस तरह देखना होगा कि सब कुछ कानून के मुताबिक नहीं होता है। तो वहीं बता दें, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने आंध्र सरकार से तिरुपति प्रसाद पर मांगी रिपोर्ट, मंदिर ने जांच कमेटी बनाई। दोस्तों, टीडीपी का बड़ा दावा, तिरुपति लड्डू में एनिमल फैट फिश ऑयल था। जी हाँ, तिरुपति मंदिर के लड्डू में जानवरों की चर्बी और मछली का तेल मिलने का विवाद दिल्ली तक पहुंच गया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने आंध्र प्रदेश सरकार से रिपोर्ट मांगी है। स्वास्थ्य मंत्री जेपी नड्डा ने शुक्रवार को कहा कि मैंने आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू से बात की है, मंदिर के प्रसाद लड्डू की जांच कराई जाएगी। ये विवाद तब शुरू हुआ जब राज्य के सीएम नायडू की पार्टी टीडीपी ने बुधवार को यह आरोप लगाया कि राज्य में वाईएसआर कांग्रेस की सरकार के कार्यकाल में तिरुपति मंदिर में मिलने वाले लड्डू यानी प्रसादों में जानवरों की चर्बी वाला घी और फिश ऑयल मिलाया गया था। वहीं धार्मिक स्थलों की पवित्रता की रक्षा हो चर्बी वाले लड्डू विवाद पर राहुल गांधी ने भी दिया बयान। राहुल गांधी ने शुक्रवार को आंध्र प्रदेश के श्री वेंकटेश्वर मंदिर में वितरित किए जाने वाले प्रसिद्ध तिरुपति लड्डू में मिलावट की खबरों पर चिंता व्यक्त की। उन्होंने इस मुद्दे की गहन जांच की मांग की और धार्मिक स्थलों की पवित्रता बनाए रखने की आवश्यकता पर जोर दिया। उन्होंने जोर देकर कहा कि देश भर में संबंधित अधिकारियों को धार्मिक स्थलों की पवित्रता की रक्षा करनी चाहिए। तो वहीं पूर्व सीएम जगन मोहन रेड्डी का भी इस मामले में बयान आया है। जगन मोहन रेड्डी ने मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू के आरोपों का जवाब देते हुए कहा कि टेंडर प्रक्रिया हर छह महीने में होती है और योग्यता मानदंड दशकों से नहीं बदले हैं। आपूर्तिकर्ताओं को एनएबीएल प्रमाण पत्र और उत्पाद गुणवत्ता प्रमाण पत्र हासिल करना होता है। हमने अपने शासन में अठारह बार उत्पादों को खारिज कर दिया। वहीं बता दें, राष्ट्रपति आतिशी को दिल्ली का सीएम नियुक्त किया गया। अब कब लेंगी वो शपथ? बता दें, आम आदमी पार्टी के नेता आतिशी सिंह शनिवार यानी आज शाम साढ़े चार बजे के करीब दिल्ली के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लेंगी। उनके साथ उनकी कैबिनेट के सभी मंत्री भी शपथ लेंगे। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू आतिशी को शपथ ग्रहण की तारीख से दिल्ली का मुख्यमंत्री नियुक्त कर चुकी हैं। इसका मतलब यह है कि शपथ लेते ही आतिशी दिल्ली के मुख्यमंत्री बन जाएंगी। इसकी सभी औपचारिकताएं पूरी हो चुकी हैं। राष्ट्रपति ने केजरीवाल का इस्तीफा भी स्वीकार कर लिया है और पांच मंत्रियों की नियुक्ति को मंजूरी दे दी है। शनिवार 21 सितंबर को राजनिवास में आतिशी का शपथ समारोह होगा। अरविंद केजरीवाल के बाद आतिशी दिल्ली के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लेने वाली आम आदमी पार्टी की दूसरी नेता बनेंगी। तो वहीं बता दें, महाराष्ट्र चुनाव को लेकर एमवीए की अहम बैठक 130 सीटों पर बनी सहमति। अगली मीटिंग में विदर्भ पर होगी चर्चा। दोस्तों, महाराष्ट्र में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर महाविकास आघाड़ी यानी एमवीए के बीच सीट शेयरिंग को लेकर बांद्रा के सोफिटेल होटल में एक अहम बैठक हुई। बैठक में उद्धव गुट के संजय रावत और अनिल देसाई, कांग्रेस से नाना पटोले, विजय वडेट्टीवार और बाला साहेब थोराट, जबकि शरद गुट से जयंत पाटिल और जितेंद्र आव्हाड शामिल हुए। यह बैठक करीब चार घंटे तक चली। सूत्रों के अनुसार तीन घटकों दलों ने महाराष्ट्र की कुल दो सौ अट्ठासी विधानसभा सीटों में से 120 से 130 सीटों पर सहमति बना ली है। इसके साथ ही 2019 के विधानसभा चुनावों में जो पार्टियां जिस सीट से चुनाव जीती थी वो उसी सीट पर फिर से चुनाव लड़ेंगी। हालांकि पहले जीती गई लगभग 10 से 20 फीसदी सीटों पर अदला बदली होगी। तो वहीं साधु वेश में घूमते जग में धूर्त अनंत। दोस्तों, Yogi पर अखिलेश यादव के इस वार को लेकर केशव प्रसाद मौर्य दिनेश ने किया पलटवार, कहा सपा बनेगी समाप्तवादी पार्टी। जी हां, यूपी के सीएम Yogi आदित्यनाथ और समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव के बीच वार पलटवार का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा। अखिलेश यादव ने बिना नाम लिए सीएम Yogi पर फिर से निशाना साधा। इसके लिए उन्होंने सोशल मीडिया का सहारा लिया। अखिलेश यादव ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट शेयर करते हुए लिखा कि भाषा से पहचानिए असली संत महंत साधु वेश में घूमते जग में धूर्त अनंत। इस पर यूपी का डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने अखिलेश यादव को जवाब उन्हीं के अंदाज में दिया। उन्होंने सोशल मीडिया पर लिखा कि सपा मुखिया अखिलेश यादव जी, आप कांग्रेस के मोहरा और राहुल गांधी के दरबारी बनने के बाद से भाषा की मर्यादा भूल गए हैं और आपकी बयानबाजी से केवल संपूर्ण संत समाज का ही नहीं प्रदेश की 25 करोड़ जनता का भी अपमान हो रहा है। ऐसे बयान के लिए आप सार्वजनिक रूप से क्षमा मांगे।
आपकी भाषा ही सपा को समाप्तवादी पार्टी बनाएगी। तो वहीं बता दें, करोड़ों सैलरीड क्लास को मोदी सरकार देगी गिफ्ट, ऐसे मिलेगा पूरे 28 लाख का फायदा। दोस्तों अगर आप सैलरीड क्लास से हैं तो ये खबर आपको खुश कर देगी। जी हाँ, सरकार एम्प्लॉयड प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन यानी ईपीएफओ और कर्मचारी पेंशन योजना यानी ईपीएस में जमा किए जाने वाले पैसे को बढ़ाने पर विचार कर रही है। फाइनेंशियल एक्सप्रेस में लेबर मिनिस्टर मनसुख मंडाविया के हवाले से प्रकाशित रिपोर्ट में इसको लेकर दावा किया गया है। अभी जो पैसा कर्मचारियों की सैलरी से हर महीने ईपीएफओ और ईपीएस में जमा किया जाता है, इसके बाद उस लिमिट को बढ़ाए जाने की उम्मीद है। अभी कर्मचारी भविष्य निधि के तहत पंद्रह हजार रूपए की लिमिट है। सरकार यदि ईपीएफ में जमा होने वाली लिमिट को पंद्रह हजार रूपए से बढ़ाकर इक्कीस हजार रूपए करती है तो कैलकुलेशन में भी बदलाव होगा। इक्कीस हजार रूपए की सैलरी पर कर्मचारी का हर महीने बारह प्रतिशत के हिसाब से दो हजार पाँच सौ बीस रूपए पीएफ कटेगा। इसके अलावा कंपनी की तरफ से दिए जाने इतने ही कंट्रीब्यूशन में से सात सौ इकहत्तर रूपए ईपीएफ अकाउंट में और बाकी के सत्रह सौ उनचास रूपए ईपीएस खाते में जमा हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, बहरहाल ये थी की सारी बड़ी खबरें। आपको हमारी खबर कैसी लगी? आशा करता हूँ बहुत अच्छी लगी होगी। थोड़ी भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन दबा के comment में जय हिंद अवश्य कह दीजिएगा। मिलता अगली खबर में दोस्तों।